प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रदेश के जनता के नाम एक बड़ा संदेश दिया है। जी हाँ, मुख्यमंत्री ने जनता से अपील की है कि वह अपने घरों में ही रहे। हर चीज़ घर पहुँचाने के लिए पूरी व्यवस्था सरकार की तरफ से की गई है। उन्होंने कहा कि हमने जीवन जीने के लिए खाना पीना है। सत्तावन सौ लोगों ने सहायता के लिए सरकार के पास ऑफर किया है। उन्होंने कहा कि किसान इस समय बिल्कुल परेशान न हो, सरकार फसल का एक एक दाना खरीदेगी। उन्होंने कहा कि हो सकता है इसमें थोड़ी देरी हो जाए, लेकिन सरसों की फसल 15 अप्रैल से खरीदनी शुरू हो जाएगी। इसके साथ ही जो गेहूं की खरीद है वह 20 अप्रैल से शुरू होगी। तब तक अपने घरों में जो किसान है इस फसल का स्टोर करें। इस बारे में मार्केट कमेटी के अधिकारियों से भी बातचीत हो गई है। उन्होंने कहा कि बैंकों में पैसा जमा करने की तिथि बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार को पत्र लिखा गया है। कोई भी हादसा होने पर आइसोलेशन बोर्ड या टेस्टिंग लैब में काम करने वाले डॉक्टर को 50 लाख रुपए, नर्स को 30 लाख रुपए, अन्य के लिए 20 लाख रुपए की जो मदद आर्थिक वो की गई है। पहले आर्थिक मदद 10 लाख रुपए थी। प्रदेश में अभी पाँच टेस्टिंग लैब हैं और बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने बताया कि प्रदेश में 2500 बेडों की व्यवस्था की जा चुकी है। उन्होंने बताया कि पावर विभाग में अब बिजली विभाग के सभी कैश काउंटर को बंद कर दिया गया है और ऐसे हालात में ऑनलाइन ही बिलों का जो भुगतान है वो करना होगा। ऑनलाइन बिलों का भुगतान करने में एक हज़ार रुपये के बिल में दो प्रतिशत की छूट सरकार द्वारा दी जाएगी। इसके साथ ही प्रदेश के मुख्यमंत्री ने हरियाणा में दो हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं, जिसमें पहला हेल्पलाइन नंबर one one zero zero है और दूसरा जो हेल्पलाइन नंबर है वो है वन ज़ीरो सेवन फाइव। इन नंबरों पर कभी भी प्रदेश की जनता संपर्क कर सकती है। सरकार की तरफ से इसकी तुरंत सुनवाई की जाएगी।